सारे वीरां सत श्री अकाल और सभी भाइयों को मेरी तरफ से राम राम। जिमींदार Mehkma चैनल पे आपका स्वागत है जी। किसी भी भाई ने कार, मोटरसाइकिल या जिमींदारे से संबंधित सामान जैसे ट्रैक्टर, ट्राली, हैरो, रिपर, रूटावेटर या और कोई भी सामान बेचना हो तो उसकी चार पांच फोटो के साथ उसका मॉडल, उसकी बॉडी की कंडीशन, इंजन की कंडीशन और टायर कितने परसेंट हैं और चली कितनी है, इसके साथ अपना डिमांडिंग रेट और अपना मोबाइल नंबर स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर WhatsUp कर दें। हम आपकी ऐड अपने चैनल जिमींदार Mehkma पर फ्री में चलाएंगे।
चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबा दें।
तो भाइयों आज की वीडियो में है नौ बाइक बिकाऊ हैं, पांच Bullet हैं, दो स्प्लेंडर हैं, एक यामा आर वन फाइव है और एक स्टैंडर है। तो वीडियो को कर दो जी लाइक और चैनल को कर दो सब्सक्राइब। तो वीडियो करते हैं जी शुरू। ये है जी स्प्लेंडर प्लस है, ये दो हज़ार पंद्रह का मॉडल है, ब्लैक एंड वाइट रंग में। बाइक चली है जी तेरह हज़ार किलोमीटर और कोई भी इस बाइक पे डेंट नहीं है। जुलाई दो हज़ार इक्कीस तक का इसका बीमा है और करनाल का ये नंबर है, फर्स्ट ओनर गाड़ी है। अलॉय व्हील इसमें बाइक में साथ के ही हैं और टायर हैं जी सत्तर पचहत्तर परसेंट के करीब। इंजन गियर इसके ओके है। बाइक खड़ी है जी पूंडरी एरिया में और डिमांडिंग प्राइस है छत्तीस हज़ार रुपये। स्क्रीन के ऊपर मालिकों का नंबर है, आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ये है जी दो हज़ार ग्यारह सन की है, ये स्प्लेंडर है ब्लैक एंड वाइट कलर में और ये चली है जी पचास हज़ार किलोमीटर और फर्स्ट ओनर ये गाड़ी है, एक हाथ की चली हुई है ये। बाइक का कोई भी एक्सीडेंट नहीं हुआ, कोई भी चलान नहीं हुआ, बढ़िया कंडीशन है। बाइक के सभी डॉक्यूमेंट पूरे हैं और अलॉय व्हील इसमें लगे हुए हैं और दोनों टायर इसके नए हैं। ये बाइक खड़ी है जी लाडवा एरिया में और डिमांडिंग प्राइस है सताईस हज़ार रुपये। स्क्रीन के ऊपर मालिकों का नंबर है, आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ये है जी दो हज़ार ग्यारह की है, ये होंडा स्टैनर बाइक है ये बिकाऊ और पचास हज़ार किलोमीटर चली हुई है ये। सेकंड ओनर है, एक सौ पच्चीस सीसी में है ये। बाइक में अलॉय व्हील लगे हुए हैं और टायर हैं जी इसके साठ पैंसठ परसेंट के करीब। इंजन बाइक का ठीक है और ये खड़ी है जी Yamunanagar एरिया में और डिमांडिंग प्राइस है अठारह हज़ार रुपये। स्क्रीन के ऊपर मालिकों का नंबर है, आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ये है जी दो हज़ार ग्यारह मॉडल Bullet है ये, इलेक्ट्रा सिल्वर कलर में है ये। कंडीशन Bullet की साफ़ है और ये चली है जी बीस हज़ार किलोमीटर के करीब। Bullet में मिलती है जी फ्रंट में डिस्क ब्रेक है और सेल्फ स्टार्ट ये Bullet है, नए इंजन में है जो न्यू मॉडल के आते हैं। फ्रंट का और बैक का टायर दोनों नए हैं इसमें और इंजन की फुल गारंटी है, बिल्कुल ओके कंडीशन है। बैटरी Bullet में नई डलवाई हुई है और ये खड़ी है जी चंडीगढ़ में और इसका डिमांडिंग प्राइस है पैंसठ हज़ार रुपये। स्क्रीन के ऊपर मालिकों का नंबर है, आप कांटेक्ट कर सकते हैं।
ये है जी 2009 का मॉडल है, इलेक्ट्रा Bullet है ये, ब्लैक कलर में, पुराने इंजनों में जो आती थी वो है ये। ये चली है जी छियासठ हज़ार किलोमीटर के करीब और एस टाइप के इसमें अलॉय लगे हुए हैं थ्री एस वाले, और टायर हैं जी इसके चालीस परसेंट के करीब। बाइक है जी सेकंड ओनर और ये खड़ी है जी साहा एरिए में और इसका डिमांडिंग प्राइस है सत्तर हज़ार रुपये। स्क्रीन के ऊपर मालिकों का नंबर है, आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ये है जी 2007 का मॉडल है, ये इलेक्ट्रा Bullet है और छत्तीस हज़ार किलोमीटर चली हुई है ये। कंडीशन बिल्कुल बढ़िया है इसकी और ये फाइव स्पीड गियर बॉक्स में है और अलॉय व्हील इसमें लगे हुए हैं थ्री एस वाले। टायर बिल्कुल नए हैं अगले पिछले दोनों और बैटरी की कंडीशन भी बढ़िया है इसकी। इंजन गियर इसका ओके है बिल्कुल। और ये खड़ी है जी पंचकूला एरिए में और सेकंड ओनर ये गाड़ी है और डिमांडिंग प्राइस है जी इसका सत्तर हज़ार रुपये। स्क्रीन के ऊपर मालिकों का नंबर है, आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ये है जी स्टैंडर्ड Bullet है, 2012 का मॉडल है, न्यू इंजन में है ये और पानीपत का इसका नंबर है और ये सेकंड ओनर बाइक है। ये चली है जी तीस हज़ार किलोमीटर के करीब और अलॉय व्हील इसमें लगे हुए हैं एस वाले, थ्री एस वाले और टायर हैं जी इसके पचासी परसेंट के करीब। इंजन बॉडी बिल्कुल इसका ओके है और ये खड़ी है जी सफ़ेदो एरिए में और डिमांडिंग प्राइस है पचहत्तर हज़ार रुपये। स्क्रीन के ऊपर मालिकों का नंबर है, आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ये है जी 2012 का मॉडल है, नवंबर का ये इलेक्ट्रा Bullet है, सिल्वर कलर में है, कंडीशन बिल्कुल नई जैसी है इसकी। अलॉय व्हील इसमें लगे हुए हैं। अगला टायर है जी पैंसठ परसेंट के करीब और पिछला है जी इसका पैंतालीस परसेंट के करीब। सेकंड ओनर ये बाइक है और फ्रंट में इसकी डिस्क ब्रेक लगी हुई है और सल्फ इसमें लगा हुआ है स्टार्टिंग वाला। इंजन बिल्कुल ए वन कंडीशन में है और ये खड़ी है जी शाहबाद एरिया के पास और डिमांडिंग प्राइस है सतासठ हज़ार पाँच सौ रुपये। स्क्रीन के ऊपर मालिकों का नंबर है, आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और ये है जी आर वन फाइव है, 2014 का ये मॉडल है, वाइट और ब्लू कलर में। कंडीशन बाइक की साफ़ है, इंजन वगैरह ओके है इसका और टायर इसमें नए हैं। बाइक का नंबर है जी पानीपत का और ये खड़ी है जी गुला एरिए में और डिमांडिंग प्राइस है पचपन हज़ार रुपये। स्क्रीन के ऊपर मालिकों का नंबर है, आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो भाइयों वीडियो बढ़िया लगी हो तो इसको लाइक और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो मिलते हैं जी अगली वीडियो में।